हेलो दोस्तों नमस्कार, मोनू मैं मोनू शर्मा स्वागत करता हूं अपने YouTube channel info with sharma ji में। दोस्तों पिछले सेशन में मैंने बात किया था सेशन नंबर तेरह और सेशन नंबर चौदह। चलिए आज हम बात करेंगे सेशन नंबर पंद्रह पे, ठीक है, जो कि सीआईटी का सेशन आता है। ठीक है, सिंपल से इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको दो ऑप्शंस मिलते हैं हमेशा की तरह। क्लासरूम आपको ग्रीन किया हुआ मिलता है, सिंपल से आपको लैब पे क्लिक करना है। लैब पे क्लिक करेंगे तो प्रैक्टिस टेस्ट जो होता है, टाइपिंग टेस्ट जो होता है, ये सिंपल सा आपको पहले सेशन वन और टू में मैंने बता दिया था, तो वहां से आप कंप्लीट कर सकते हैं। सेम वैसे ही करना, ठीक है। सेल्फ हेल्प पाथ में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक क्वेश्चन आना स्टार्ट होगा। तो यहाँ पे सिंपल सा इस टाइप का आपके सामने ऑप्शन आएगा। सिंपल सा आपको क्या करना है, प्रोसीड पे क्लिक करना है। प्रोसीड पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कैमरा कैप्चर करेगा। तो सिंपल सा आपको क्या करना है, कैमरा कैप्चर दे देना है, ठीक है। देने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, स्टार्ट एग्जाम पे स्टार्ट वाला जो ऑप्शन होता है सिंपल सा इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस टाइप का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको क्वेश्चंस पे क्लिक करना है। तो जो सबसे पहला वाला जो क्वेश्चन आएगा इसका आंसर आपको एक नंबर देकर के सबमिट करना है, ठीक है। उसके बाद फिर से नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको सिंपल सा क्वेश्चन पे क्लिक करना है। दूसरा वाला जो क्वेश्चन आएगा इस वाला का जो आंसर होता है आपको तीन नंबर दे करके सबमिट करना है, ठीक है। चलिए उसके बाद फिर से नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद फिर से क्वेश्चन पे क्लिक करते हैं। उसके बाद तीसरा वाला जो क्वेश्चन आता है इसका आंसर आपको फिर से तीन नंबर दे करके सबमिट करना है, ठीक है। उसके बाद फिर से नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद फिर से क्वेश्चन पे क्लिक करते हैं। क्वेश्चन पे क्लिक करने के बाद आपको इसका चार नंबर का जो क्वेश्चन है इसका आंसर आपको एक नंबर दे करके सबमिट करना है, ठीक है। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। Then फिर से क्वेश्चन का ऑप्शन आएगा हमारे पास, ये देखिए आ गया, इस पे क्लिक करते हैं। नेक्स्ट वाला जो क्वेश्चन आया इसका आंसर आपको चार नंबर दे करके आंसर सबमिट करना है, ठीक है। फिर से नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, फिर से क्वेश्चन पे क्लिक करेंगे, क्वेश्चन का ऑप्शन अभी आएगा हमारे पास। इस पे क्लिक करने के बाद नेक्स्ट वाला जो आया इसका आंसर आपको दो नंबर देकर के सबमिट करना है, ठीक है। फिर से अब हमारे पास नेक्स्ट का ऑप्शन आया। नेक्स्ट का ऑप्शन आने के बाद फिर से क्वेश्चन का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे क्वेश्चन का ऑप्शन आ गया, इस पे क्लिक करेंगे। इसके बाद जो इसका आंसर होता है आपको तीन नंबर देकर के सबमिट करना है, ठीक है। सबमिट करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, एक वीडियो आपके सामने आएगा, इसको यहाँ पे क्लिक करके प्ले कर। जैसे कंप्लीट होने के बाद देखिए यहाँ पे हमारे पास यस वाला ऑप्शन आ गया, सेशन कंप्लीट का यहाँ पे आपको मैसेज आ गया। सिंपल सा आपको यस पे क्लिक कर लेना है। Then आपको यहाँ पे मिलेगा गो टू होम वाला ऑप्शन, सिंपल सा आपको इस पे क्लिक कर देना है। जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो ये वाला जो सेशन आपका ग्रीन हो जाएगा, ठीक है। ग्रीन होने के बाद अब आते हैं गाइड do it yourself पे। सिंपल सा आपको इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सेकंड अटेम्प्ट दिखा रहा है, पहला अटेम्प्ट बना हुआ है। तो चलिए मैं इसको स्टार्ट एग्जाम पे क्लिक करता हूँ। स्टार्ट एग्जाम पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद कैमरा कैप्चर लेगा हमारा, कैमरा कैप्चर लेने देते हैं। कैमरा कैप्चर लेने के बाद नेक्स्ट का ऑप्शन आएगा, सिंपल सा नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद स्टार्ट एग्जाम पे क्लिक करेंगे।
स्टार्ट एग्जाम पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्वेश्चन आ गया क्या, sort the icon on the desktop according to the item type by right clicking of the mouse. ठीक है, देखिए यहाँ पे सॉर्ट करने के लिए यहाँ पे सिंपल से आपको खाली जगह पे राइट क्लिक करना है माउस का। ठीक है, सॉर्ट पे जाएंगे, सॉर्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए आइटम टाइप, सिंपल सा इस पे क्लिक करके आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। चलिए पहला वाला क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है। Then okay पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ठीक है, उसके बाद यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन आएगा। सिंपल सा स्टार्ट एग्जाम पे क्लिक करेंगे। स्टार्ट एग्जाम पे क्लिक करने के बाद ये क्या कहता है, create a new text document on your desktop and name it my document by clicking the mouse right button, यानी कि माउस का राइट बटन क्लिक करके नया डॉक्यूमेंट बनाना है। कैसे बनाना है, तो सिंपल सा राइट क्लिक करेंगे, then यहाँ पे न्यू वाला जो ऑप्शन आएगा इस पे जाएंगे और सीधे आएंगे। आने का देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिल रहा है टेक्स्ट डॉक्यूमेंट का, सिंपल सा इस पे क्लिक करेंगे तो ये टेक्स्ट डॉक्यूमेंट हमारे सामने बन करके आ जाएगा। इसका जो नाम रखना है, क्या नाम रखना है, यहाँ पे देखिए माई डॉक्यूमेंट रखना है। माई डॉक्यूमेंट करके क्लिक कर देंगे बाहर तो ये सेव हो जाएगा सिंपल सा। उसके बाद सबमिट पे क्लिक कर देंगे। ये दूसरा वाला आंसर सबमिट हो गया। Then okay करते हैं। चलो स्टार्ट एग्जाम पे क्लिक करते हैं। स्टार्ट एग्जाम पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्वेश्चन आ गया, open display setting using shortcut drop down menu और context menu by clicking the right button of mouse. वाले को करना क्या है, यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद कौन सा कहता है डिस्प्ले सेटिंग, यहाँ पे देखिए डिस्प्ले सेटिंग का एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, सिंपल सा इस पे क्लिक करेंगे। ठीक है, क्लिक करने के बाद डिस्प्ले सेटिंग हमारे सामने ऑन हो गया। ठीक है, इसको छोटा कर लेते हैं, then इसको सबमिट पे क्लिक करते हैं। देखिए ये सबमिट हो चुका है। ठीक है, उसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। उसके बाद फिर से स्टार्ट एग्जाम पे क्लिक करते हैं। देखिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आया हुआ है, open personalization setting using shortcut drop down menu और contact by right clicking of mouse. ठीक है, माउस का राइट क्लिक करके आपको पर्सनलाइजेशन सेटिंग ओपन करना है। कैसे, यहाँ पे राइट क्लिक करते हैं और देखिए यहाँ पे पर्सनलाइजेशन सेटिंग ऑप्शंस मिल रहा है, इस पे क्लिक करेंगे तो पर्सनलाइजेशन का जो सेटिंग्स होता है ये हमारे सामने ओपन हो जाएगा। ठीक है, देखिए ये ओपन हो गया, इसको एक बार बड़ा कर लेते हैं, उसके बाद छोटा करके then आपको क्या करना है, सबमिट पे क्लिक कर देना है, इसको क्लोज कर देते हैं। देखिए ये वाला भी सबमिट हो गया, then okay पे क्लिक कर देते हैं। ठीक है, फिर से नेक्स्ट क्वेश्चन आया, चलिए स्टार्ट एग्जाम करते हैं। स्टार्ट एग्जाम करने के बाद देखिए यहाँ पे क्वेश्चन आया हुआ है, change the size of the icon available on the desktop large. Large icon करने के लिए कहता है किसका, तो व्यू वाले ऑप्शन से। सिंपल से आपको क्या करना है, राइट क्लिक करना है माउस का। राइट क्लिक करने के बाद सबसे पहला वाला जो ऑप्शन आपको दिख रहा है व्यू वाला, इस पे आएंगे और यहाँ पे देखिए लार्ज आइकन का एक ऑप्शन आपको दिख रहा है, सिंपल से आपको इस पे क्लिक करेंगे तो डेस्कटॉप का जो आइकन जितने भी था वो सब लार्ज हो चुका है। ठीक है, आपको इसका क्या करना है, उसके बाद सबमिट पे क्लिक कर देंगे। चलिए ये वाला भी आपका सबमिट हो चुका है, then okay पे क्लिक करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन आता है, इसमें स्टार्ट एग्जाम पे क्लिक करते हैं।
We need the record the step while refreshing the desktop, click on start recording. एक एप्लीकेशन को स्टार्ट करना है। देखिए यहाँ पे एप्लीकेशन का नाम होगा, देखिए स्टेप रिकॉर्डर एप्लीकेशन का नाम दिया हुआ, उससे स्टार्ट रिकॉर्डिंग करना है। Before you start active activity refresh the desktop at the end, click on stop recorder. चलिए ठीक है, इसको कैसे बनाना है, सिंपल से आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च बार में आएंगे, यहाँ पे सर्च पे क्लिक करेंगे, ठीक है। ये वाला जो एप्लीकेशन दिख रहा है सिंपल से आपको इसको सर्च करना है, S T E P step लिखेंगे तो सबसे पहला वाला जो यहाँ पे आ जाएगा, देखिए स्टेप रिकॉर्डर, ये इसी एप्लीकेशन का नाम यहाँ पे दिया हुआ है। सिंपल सा इस पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद ये वाला आइकन आपके सामने आ जाएगा, ठीक है। अब क्या कहता है कि स्टार्ट रिकॉर्डिंग करने के लिए कहता है, स्टार्ट रिकॉर्डिंग कर दिए। स्टार्ट रिकॉर्डिंग करने के लिए क्या कहता है, आपको रिफ्रेश करने के लिए बोला जा रहा है। सिंपल से आपको राइट क्लिक करके यहाँ पे रिफ्रेश पे क्लिक कर दीजिए एंड then stop पे क्लिक कर दीजिए। Then उसके बाद क्या करना है, आपको इसको सबमिट पे क्लिक कर देना, then इसको कैंसिल करते हैं। यहाँ पे अभी कुछ टेक्निकल इशू या सिस्टम का प्रॉब्लम की वजह से ये नहीं बनना है, ठीक है। तो आपको घबराने का कोई जरूरत नहीं है, जब अपने सिस्टम पे बनाओगे तो सेम प्रोसेस करना, ये बन जाएगा, ठीक है। तो अभी इसको छोड़ देते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे जाते हैं, सेवन नंबर, ठीक है। स्टार्ट एग्जाम पे क्लिक करते हैं। स्टार्ट एग्जाम पे क्लिक करेंगे, पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। देखिए capture the screenshot in the free from snip, ठीक है, style of your desktop using new and mode option options of the snipping tools and save it, ठीक है। स्निपिंग टूल्स एक एप्लीकेशन होता है जो हमारे कंप्यूटर पर रहता है, उससे आपको एक स्क्रीनशॉट लेना है, ठीक है। कैसे लेंगे, चलिए यहाँ पे सर्च पे आते हैं, सिंपल सा एस एन I P लिखेंगे, जैसे स्निप लिखेंगे तो आपके सामने यहाँ पे आ जाएगा स्निपिंग टूल्स, ठीक है। इसको आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद क्या कहता है, कौन सा लेना है भाई, फ्री फ्रॉम स्निप लेना है। सिंपल सा आपको मोड वाला जो ऑप्शन दिख रहा है इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए फ्री फ्रॉम स्निप लिखा हुआ है, सिंपल सा आपको इस पे क्लिक करना है, ठीक है। उसका न्यू पे एक बार क्लिक करके एक बार न्यू पे क्लिक करेंगे, then यहाँ पे कुछ भी इस तरीके से आप बना करके कर देंगे, ये आ गया। उसके बाद यहाँ पे जो ऑप्शन आपको दिख रहा है सेव वाला, सिंपल सा इस पे क्लिक करेंगे, then यहाँ पे सेव पे क्लिक करेंगे, ये सेव हो गया, इसको क्लोज कर देते हैं। Then ये सबमिट हो चुका है, then okay पे क्लिक करते हैं, ठीक है। चलिए फिर से नेक्स्ट क्वेश्चन बनाएंगे, स्टार्ट एग्जाम पे क्लिक करते हैं, स्टार्ट एग्जाम पे क्लिक करेंगे, क्वेश्चन आने देते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन आ गया। अभी हम यहाँ पे पढ़ते हैं क्या, sort the icon on desktop according to size, ठीक है। सॉर्ट करना है किसके अकॉर्डिंगली, आपको साइज के अकॉर्डिंगली, कहाँ का, डेस्कटॉप का आइकन को। सिंपल सा इसको सॉर्ट करने के लिए आप खाली जगह पे राइट क्लिक करेंगे डेस्कटॉप का, ठीक है। राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए सॉर्ट सॉर्ट बाय लिखा हुआ, इसके सीधे आएंगे, किसके साइज, यहाँ पे देखिए साइज के थ्रू यहाँ पे लिखा हुआ साइज, सिंपल सा इस पे क्लिक करते थे, सॉर्टिंग हो चुका है। Then submit पे क्लिक करेंगे तो ये वाला भी आपका आंसर बन चुका है, ठीक है। इस तरीके से आप बना सकते हैं, ठीक ना। तो ये वाला पे आप ट्राई कर लीजिएगा, बन जाएगा। अभी मैं यहाँ पे एंड एग्जाम कर रहा हूँ, सिंपल सा एंड एग्जाम पे क्लिक करेंगे, यस पे क्लिक करेंगे, एंड एग्जाम पे सिलेक्ट करके और उसको आप यहाँ पे ड्रैग कर देना, then confirm पे क्लिक कर देना, then okay पे क्लिक करते हैं, ठीक है। चलिए do it yourself अभी हमारे पास बन चुका है, ठीक है। इस तरीके से आप बना लोगे। अब चलिए बात करते हैं क्या नॉलेज चेक के ऊपर, ठीक है। नॉलेज चेक पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पहले से दो बार बना हुआ, फिर भी मैं आपको बना के दिखाता हूँ। स्टार्ट एग्जाम पे क्लिक करते हैं, स्टार्ट एग्जाम पे क्लिक करेंगे तो कैमरा कैप्चर करेगा, तो कैमरा कैप्चर लेने देते हैं। कैमरा कैप्चर करने का जो क्वेश्चन आएगा तो सबसे पहला वाला जो क्वेश्चन आएगा इसका आंसर आपको तीन नंबर देकर के सबमिट करना है, ठीक है। उसका नेक्स्ट वाला जो क्वेश्चन आएगा इसका आंसर आपको चार नंबर देकर के सबमिट करना है। फिर से नेक्स्ट वाला जो क्वेश्चन आएगा इसका आंसर आपको एक नंबर देकर के सबमिट करना है, ठीक है। उसका नेक्स्ट वाला जो क्वेश्चन आएगा इसका आंसर आपको तीन नंबर देकर के सबमिट करना है, ठीक है। नेक्स्ट वाला जो क्वेश्चन आएगा इसका आंसर आपको एक नंबर देकर के सबमिट करना है। फिर से क्वेश्चन आएगा नेक्स्ट, इसका आंसर आपको चार नंबर देकर के सबमिट करना है। फिर से क्वेश्चन आएगा, उसका नेक्स्ट वाला जो क्वेश्चन आया इसका आंसर आपको दो नंबर देकर के सबमिट करना है, ठीक है। उसका नेक्स्ट वाला जो क्वेश्चन आएगा इसका भी आंसर आपको दो नंबर देकर के सबमिट करना है, ठीक है। फिर उसके बाद नेक्स्ट वाला जो क्वेश्चन आएगा इसका आंसर आपको तीन नंबर देकर के सबमिट करना है। फिर लास्ट वाला जो क्वेश्चन आएगा इसका आंसर आपको एक नंबर देकर के सबमिट करना है, ठीक है। इस तरह के सबमिट करेंगे, then yes पे क्लिक करेंगे, एंड एग्जाम को सिलेक्शन करेंगे और सिलेक्ट करके ड्रैग करके यहाँ पे ला देंगे, then confirm पे क्लिक करेंगे। देखिए यहाँ पे भी सौ पॉइंट्स मिल चुका है, पहले भी इनको मिला हुआ था, ठीक है। तो इस तरीके से नॉलेज चेक आप कर लेंगे। उसके बाद आ गया सेशन कंप्लीशन टेस्ट का, इस पे क्लिक करेंगे। देखिए अभी इसको पचहत्तर पॉइंट्स मिला हुआ है। फिर से स्टार्ट एग्जाम करते हैं। स्टार्ट एग्जाम करने के बाद कैमरा कैप्चर करेगा। कैमरा कैप्चर करने के बाद नेक्स्ट वाला ऑप्शन आ जाएगा। सिंपल सा नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ऑप्शन हमारे पास क्वेश्चन आ जाएगा। इसका क्वेश्चन क्या बोलता है देखते हैं। Program that automatically start and operate as a part of your browser as called, इसका हो जाएगा सर, इसका तीन नंबर हो, तीन नंबर दे करके सबमिट करेंगे, ठीक है। उसका नेक्स्ट वाला जो क्वेश्चन आएगा इसको भी आप पढ़ लीजिएगा। पढ़ने के इसका जो आंसर होगा इसका आंसर आपको दो नंबर देकर के सबमिट करना है, ठीक है। फिर से नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा, इसका भी क्वेश्चन को आपको देख लीजिएगा, इसका आंसर आपको एक नंबर देकर के सबमिट करिएगा, ठीक है। फिर से नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा, इसका आंसर आपको एक नंबर देकर के सबमिट करना है, ठीक है। इस तरीके से सबमिट करेंगे, then yes वाले पे ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, एंड एग्जाम को सिलेक्शन करेंगे, ड्रैग करके इस पे लाएंगे, then confirm पे क्लिक करेंगे। पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पे ओके पे ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसमें भी हमको पंद्रह सेवेंटी फाइव पॉइंट्स मिला, इसका मतलब एक क्वेश्चन गलत हुआ है, ठीक है। आपको एक ऑप्शन चेंज करके देख लीजिएगा तो आपका शायद हो सकता है वो शायद पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप सेशन कंप्लीशन टेस्ट कंप्लीट कर सकते हैं। अब होमवर्क पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा कि आपका एक वीडियो चलेगा दस से पंद्रह सेकंड का, तो जैसे ही वीडियो कंप्लीट होगा तो आपका सेशन कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरीके से सेशन पंद्रह जो होता है वो पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाएगा अच्छे से। अब सेशन सोलह में आते हैं। सेशन सोलह में क्या होता है, थ्योरी आपको ग्रीन किया हुआ मिलता है, थ्योरी में कुछ भी नहीं करना है, सिंपल सा लैब में आते हैं।
लैब में आएंगे, जो ऑप्शंस दिख रहा है, ये जो प्लस वाला आइकन दिख रहा है, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे जितने भी ऑप्शंस दिख रहे हैं सभी को एक एक करके वीडियो चलेगा, वीडियो को देख लेना है, देखते ही आपका ये ग्रीन हो जाएगा। जो टाइमिंग दिया हुआ था वो टाइमिंग पे ग्रीन हो जाएगा। इस तरीके से आप कंप्लीट करते आएंगे, ठीक है। और यहाँ पे एक ऑप्शन देखना है कि जो ब्लैक वाला जो ऑप्शन दिखता है उस ब्लैक वाले ऑप्शन को आपको ग्रीन नहीं करना है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आएंगे यहाँ पे स्पीकिंग प्रैक्टिस टेस्ट में, यहाँ पे जो आएंगे इस वाले पे एक वीडियो स्टार्ट होगा जो दस मिनट का वीडियो होता है। दस मिनट का वीडियो में आप पांच मिनट का वीडियो कंप्लीट करने के बाद आप इसको सबमिट कर सकते हैं, ठीक है। सबमिट कर दीजिएगा। उसके बाद ऑब्जेक्टिव टेस्ट पे आएंगे। ऑब्जेक्टिव टेस्ट पे क्या होता है, यहाँ पे देखिए जो भी क्वेश्चन रहेगा उसका जो आंसर सही रहेगा वही आंसर सबमिट होता है, जो गलत आंसर रहेगा वो सबमिट नहीं होगा। तो यहाँ पे आप अपने से दे सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर दिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर देगा। अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा। चलिए तो आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं, मिलते हैं एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक जय हिंद, जय भारत।